दोस्तों CURRENT AFFAIRS का ये टेस्ट रहने वाला है और टोटल संख्या होगी क्वेश्चंस की पंद्रह और दो नंबर का प्रति क्वेश्चन होगा, यानी तीस नंबर का हमारा ये टेस्ट रहेगा। बीस मिनट का लगभग ये टेस्ट रहने वाला है। तो स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Shri Educators पर। मैं विजय संगल प्रत्येक दिन लेके आता हूँ आप सबके लिए CURRENT AFFAIRS की टेस्ट, और जिसमें हम प्रत्येक दिन पंद्रह क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं, जिससे कि कंटिन्यू चलता रहता है हमारा रिवीजन भी और एक्सरसाइज भी, प्रैक्टिस भी। तो शुरू करते हैं दोस्तों। हाल में ही हाल ही में खबरों में रही हार्पून मिसाइल किस देश के द्वारा विकसित की गई? Harpoon missile which was in news recently has been developed by which country? Option A है यूएसए, ऑप्शन बी है चाइना, सी है भारत और डी है इंग्लैंड। आपको एक छोटा सा कार्य करना है, जैसे ही मैं क्वेश्चन रीड करता हूँ पाँच सेकंड के अंदर आपको अपना आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। फिर तो मैं जैसे ही आंसर बताता हूँ तो आपको अपना एनालिसिस करने हेतु अपना आंसर मैच कर लेना। गलत होगा जब भी घबराने की बात नहीं है, गलत यहाँ पे कर लो कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम में बैठ के गलत नहीं कर पाओगे। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो गया। जो हार्पून मिसाइल है वो डेवलप की गई है यूएसए द्वारा। अब यूएसए की फुल फॉर्म है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। कौन से कॉन्टिनेंट में है यानी कौन से महाद्वीप में, ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। और यूएसए के अंदर वर्तमान समय में कितने राज्य यानी कितने स्टेट मिले हुए हैं, मतलब कितने राज्य वर्तमान समय में यूएसए के पास हैं। आंसर ए इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर दो की बात करेंगे। Where has the world green economy forum been launched recently? हाल ही में वर्ल्ड ग्रीन इकोनॉमी फोरम का शुभारंभ कहाँ हुआ है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है स्पेन, ऑप्शन बी है पेरिस, ऑप्शन सी है चेन्नई और डी है हमारा ऑप्शन दुबई। तो राइट आंसर क्या होगा बताइए फटाफट। चारों में से एक आंसर रहने वाला है दोस्तों, स्पेन, पेरिस, चेन्नई, दुबई में से। तो world world green economy forum का शुभारंभ कहाँ हुआ? Option D Dubai. Dubai इसका राइट आंसर हो गया। दुबई कौन सी कंट्री में पड़ता है ये आप बताएंगे। चेन्नई कौन सी कंट्री में, ये तो अपने भारत में पड़ता है, ये तो सबको पता होगा। तो चेन्नई का पुराना नाम क्या था ये आप कमेंट बॉक्स में बताइए। पेरिस कौन से देश में पड़ता है और स्पेन कौन से महाद्वीप में पड़ता है। ठीक है, क्वेश्चन समझना क्या पूछा है। स्पेन स्पेन जो है ये कौन से महाद्वीप में पड़ता है यानी कॉन्टिनेंट में पड़ता है। पेरिस कौन से देश में है, दुबई कौन से देश में है। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर तीन की बात करेंगे। When was international non violence day celebrated recently?
International non violence day यानी हाल में ही अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया गया? तो चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है थर्टी सितंबर सितंबर, ऑप्शन बी है दो अक्टूबर, टू अक्टूबर, और सी है फर्स्ट अक्टूबर और डी है थर्ड अक्टूबर, यानी तीस सितंबर, दो अक्टूबर, एक अक्टूबर, तीन अक्टूबर। तो देखिए अहिंसा के पुजारी कौन थे? हमारे राष्ट्र के बापूजी यानी कि महात्मा गांधी जी, एम के गांधी जी, मोहनदास करमचंद्र गांधी जी। तो इनके जन्म सदी पर हाँ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर international non violence day celebrate किया जाता है दो अक्टूबर को। तो गांधी जयंती मनाई जाती है दो अक्टूबर को भारत में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इंटरनेशनल नॉन वायलेंस डे के रूप में मनाया जाता है। आपको एक काम करना है, इनका डेट ऑफ बर्थ यानी कि इनका जन्म कहाँ पर और कहाँ पर हुआ था, एक तो ये बताना है, और इनके द्वारा कौन-कौन से आंदोलन किए गए हैं। तो मेन मेन जैसे कि तीन आंदोलन हैं मेन मेन, जैसे आप भी बताइए कमेंट बॉक्स में। साथ ही ये भी बताना है आप सबको कि गांधी जी भारत कब आए थे और कहाँ से आए थे। ठीक है, ये कुछ क्वेश्चन है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने हैं। बी इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर चार है दोस्तों, recently where will Kho Kho world cup 2025 be organise. मतलब जो बचपन से ही हम खो खो खेलते हैं ना, तो उसका एक वर्ल्ड कप हो रहा है 2025 में, तो पूछ रहा है कि कहाँ पर आयोजित कराया जा रहा है। हाल ही में खो खो वर्ल्ड कप 2025 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? एक तो आप अपना फेवरेट गेम बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और ऊपर से खो खो किसने खेला ये भी बताइएगा। तो कहाँ पे आयोजन हो रहा है 2025 में खो खो वर्ल्ड कप का? ऑप्शन चार है यहाँ पर। Option A France, option B India, option C है ब्राजील, ऑप्शन डी है अफगानिस्तान। तो राइट आंसर क्या होगा बताइए फटाफट। तो राइट आंसर अपना प्यारा भारत, भारत में यानी इंडिया के अंदर खो खो वर्ल्ड कप 2025 का आयोजन कराया जाने वाला है। क्लियर। क्वेश्चन नंबर पांच की बात करेंगे। Who has become the top bowler in the recently released ICC test bowling ranking? Option A है, मतलब कि हाल में ही जारी जो आईसीसी टेस्ट बॉलिंग रैंकिंग में कौन शीर्ष गेंदबाज रहे हैं। ऑप्शन ए है मिचेल स्टार्क, ऑप्शन बी है रविचंद्र अश्विन, ऑप्शन सी है जसप्रीत बुमराह, ऑप्शन डी है वोल्ट बोल्ट वोल्ट वोल्ट है ना। तो आपको एक छोटा सा काम करना, आंसर तो मैं इसका बताऊंगा बताऊंगा, पहले आप अपना कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिएगा। एक तो ये बताइए मिचेल स्टार्क कौन से खेल से संबंधित है और कौन से कंट्री के ये प्लेयर है।
दूसरा वोल्ट जो है ये किस खेल से संबंधित है और कौन से देश से संबंधित है, ठीक है, क्योंकि एमपीपीसीएस हो या UPPSC हो या बीपीएससी हो या आरपीपीसीएस हो, आरपीएससी, कोई सा भी पीसीएस हो, यहाँ तक कि आजकल 2024 में जो UPSC का एग्जाम हुआ है उसमें भी गेम से संबंधित क्वेश्चन डायरेक्ट बने हैं, तो ये भी ऐतराज़ नहीं होगा एग्जामिनर को ऐसे भी क्वेश्चन बनाने में। तो पता होना चाहिए कि कौन खिलाड़ी किस देश से संबंधित है और कौन से खेल से संबंधित है। तो यहाँ पर रविचंद्र अश्विन जी और जसप्रीत बुमराह, ये तो आपको अच्छे से पता होगा, अपने भारतीय क्रिकेटर है और क्रिकेट से संबंधित है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। जसप्रीत बुमराह को अभी हाल में ही आईसीसी टेस्ट बॉलिंग रैंकिंग में शीर्ष गेंदबाज बनाया गया है। तो आपको एक काम और करना है, आईसीसी की फुल फॉर्म और इसका फाउंड कब किया गया यानी स्थापना कब की गई, ये भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो राइट आंसर हमारा इसका सी हो गया, जसप्रीत बुमराह। क्वेश्चन नंबर छह की बात करेंगे दोस्तों। Which country has recently banned UN Secretary General Antonio Guterres from entering the country? हाल में ही हाल ही में किस देश ने संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस के देश में प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया? मतलब कि कौन सा देश है जिसने संयुक्त राष्ट्र के महासचिव को अपने देश पर आने में या प्रवेश लेने में प्रतिबंध लगाया है? ऑप्शन ए है इजराइल, ऑप्शन बी है ईरान, ऑप्शन सी है इराक और ऑप्शन डी है पाकिस्तान। तो बताइए फटाफट क्या आंसर रहने वाला है आप सबका। हाल में ही किसने लगाया संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस को देश में प्रवेश पर? तो ऑप्शन ए इजराइल ने हाल में ही संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस के देश में प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया। तो इजराइल की जो कैपिटल है क्या है ये कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बताएंगे। ईरान की क्या कैपिटल है ये भी बताना, इराक की क्या है और पाकिस्तान की क्या है, ये राजधानी जो है इनकी वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। ये इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर सात है, where was the closing ceremony of the seventh national nutrition month 2024 held recently? हाल ही में सातवें राष्ट्रीय पोषण माह 2024 का जो समापन हुआ है, समापन समारोह कहां पर आयोजित हुआ? इसका राष्ट्रीय पोषण माह 2024 कौन से नंबर का एडिशन है? सातवें नंबर का एडिशन है। इसका मतलब कि अभी इससे पहले छह हो चुके हैं। तो सवाल है कि एक तो छठा कहाँ पर हुआ था और सबसे पहले कब इसका आयोजन कराया गया? तो ये सातवां है 2024। क्या ये प्रत्येक वर्ष होता है या फिर प्रत्येक दो वर्ष होता है या फिर छमाही में होता है? ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। राष्ट्रीय पोषण माह की शुरुआत कब हुई और छठे राष्ट्रीय पोषण माह 2023 या 2022 या फिर जो भी वो कब आयोजित किया गया।
कहाँ पर आयोजित किया गया है ना? ऑप्शन ए है रांची, ऑप्शन बी है हैदराबाद, ऑप्शन सी है रायपुर और ऑप्शन डी है पटना। तो राइट आंसर हमारा रांची हो जाएगा, ऑप्शन ए रांची। देखिए दोस्तों, जो मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं इनसे ना आपको ही बेनिफिट है, साथ ही मेरा भी रिवीजन हो जाता है। अगर आप बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे कमेंट बॉक्स में तो जाहिर सी बात है एक स्वस्थतापूर्ण और निष्पक्ष रूप से आप यहाँ पर अपना कमेंट बॉक्स को एक स्टडी ग्रुप बना सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि आप अच्छे से इसे लेकर चलेंगे। शिक्षित समाज में शिक्षित युवाओं के माध्यम से शिक्षित कमेंट बॉक्स का सेक्शन हो जाएगा अपना। तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा ए हो गया। हाल में ही सातवां जो राष्ट्रीय पोषण माह है 2024 का जो समापन समारोह हुआ वो रांची झारखंड में हुआ। तो आपको एक काम करना है, जैसे मैंने अभी रांची बताई झारखंड की राजधानी, तो हैदराबाद किसकी राजधानी है, रायपुर किसकी है और पटना किसकी है, ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। क्योंकि क्वेश्चन ना दोस्तों आसपास में से ही बनता है, बस हम क्या करते हैं रिवीजन नहीं कर पाते। और मेरा उद्देश्य है कि मैं आपका एक टेस्ट के माध्यम से क्यों ना रिवीजन भी हाथों हाथ करा दूं, क्योंकि मोबाइल सब यूज करते हैं, लैपटॉप सब यूज कर, लैपटॉप तो बहुत रेयर मतलब कि करते होंगे, परंतु मोबाइल तो मोस्टली आज के टाइम में सभी यूज करते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर आठ की बात करें, in which country has the UAE ambassador's residence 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 been attacked recently? हाल में ही किस देश में यूएई के राजदूत के आवास पर हमला किया गया? ऑप्शन ए है फ्रांस, ऑप्शन बी है पोलैंड, ऑप्शन सी है ब्राजील, ऑप्शन डी है सूडान। तो देखिए दोस्तों, अगर किसी भी देश की एम्बेसी या राजदूत पर दूसरे देश में अटैक हो जाता है या सुरक्षा को खतरा है, तो इसका मतलब जिस देश का वो एम्बेसडर या फिर एम्बेसी है उस देश को सिक्योरिटी पर मतलब कि वो डायरेक्ट इनडायरेक्ट उस देश को चेतावनी या फिर उस देश को आंख दिखा रहा है। तो अभी सूडान के सूडान के अंदर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर, सूडान के अंदर यूएई के जो एम्बेसडर थे रेजिडेंस, उन पर अटैक किया गया, तो इसका मतलब यूएई पर अटैक किया गया है। तो राइट आंसर हमारा इसका ऑप्शन डी हो जाएगा, सूडान। तो आपको सूडान की राजधानी और यूएई की राजधानी बतानी है, फ्रांस की राजधानी बतानी है, पोलैंड की राजधानी बतानी है, ब्राजील की राजधानी बतानी है। कारण मैचिंग के लिए UPPSC में फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन बनते हैं एकदम डायरेक्ट कि मैचिंग करो कौन सी किस देश की राजधानी है या फिर संबंधित मतलब कि विषय और संबंधित संबंध बताइए। जैसे फ्रांस की पेरिस लगा आ, दे दी पोलैंड के साथ में, ब्राज़ील की और सूडान की, इस तरीके से आपको इनकी एक तो राजधानी पता होनी चाहिए और एक साथ ही कौन कौन से महाद्वीप में ये स्थित है यानी कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है। तो राइट आंसर हमारा डी हो गया, सूडान।
क्वेश्चन नंबर नौ की बात करें, Which state has recently become the first state to get women entrepreneurship platform chapter of NITI Aayog? हाल ही में नीति आयोग का महिला उद्यमिता प्लेटफॉर्म चैप्टर पाने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? देखिए यहाँ पर जो अभी वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्लेटफॉर्म चैप्टर है ये तो, और फिर ये जो नीति आयोग है, नीति आयोग में ना नीति की फुल फॉर्म पूछते हैं। UPSC ने दो से तीन बार इसके ऊपर क्वेश्चन बनाया है दो नंबर का कि नीति आयोग की क्या फुल फॉर्म है, ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना नीति आयोग की क्या फुल फॉर्म है, साथ ही कब इसको बनाया गया और किसको रिप्लेस करके नीति आयोग भारत में लाया गया, और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं और इसके उपाध्यक्ष कौन है, और इसके सीईओ पहले कौन थे और वर्तमान समय में सीईओ कौन है। ये क्वेश्चन आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, एक अच्छे से आपका कमेंट सेक्शन तैयार हो जाएगा। ऑप्शन ए है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन बी है हरियाणा, ऑप्शन सी है तेलंगाना, ऑप्शन डी है राजस्थान। तो बताइए हाल में ही कौन है जो पहला राज्य बना नीति आयोग का महिला उद्यमिता प्लेटफॉर्म चैप्टर पाने वाला? तो राइट आंसर अपना प्यारा सा तेलंगाना सी हो गया। अभी हाल में ही भारत में ना पहला राज्य बन गया तेलंगाना जिसने नीति आयोग का महिला उद्यमिता प्लेटफॉर्म चैप्टर पाया है। तो आपको नीति आयोग से संबंधित इंफॉर्मेशन कमेंट बॉक्स में कमेंट करनी है। नीति आयोग की फुल फॉर्म, स्थापना और किसको रिमूव करके आया, रिप्लेस करके आया, साथ ही इसके अध्यक्ष कौन होते हैं और उपाध्यक्ष कौन है, और पहले उपाध्यक्ष कौन थे, वर्तमान में उपाध्यक्ष कौन है, और पहले सीईओ कौन है, कौन थे और वर्तमान समय में कौन है सीईओ। तो राइट आंसर हमारा दोस्तों नौ हो गया, नौ का सी हो गया। क्वेश्चन नंबर दस की बात करेंगे। Who has recently been elected by the Indian Newspaper Committee as it is president for 2024 to 2025? हाल ही में इंडियन न्यूज़पेपर समिति ने 2024-25 के लिए किससे अध्यक्ष चुना है? कौन से पेपर के लिए? इंडियन न्यूज़पेपर के लिए, इंडियन न्यूज़पेपर समिति ने। ठीक है, तो ऑप्शन ए है राजवीर सिंह चौहान, ऑप्शन बी है M V Shreyas Kumar, option C है राजश्री बिरला, ऑप्शन डी है कुलदीप बिश्नोई जी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B M V Shreyas Kumar ji को हाल में ही इंडियन न्यूज़पेपर समिति ने 2024-25 के लिए अध्यक्ष चुना है। इनको एम वी श्रेयस कुमार जी को। राइट आंसर बी हो गया। क्वेश्चन नंबर 11 की बात करेंगे। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा जमैका मार्ग का उद्घाटन किया? Where has Prime Minister Modi recently inaugurated the Jamaica route? Option A है हैदराबाद, ऑप्शन बी है मुंबई, ऑप्शन डी है सी है दिल्ली, ऑप्शन डी है जयपुर।
तो कौन कौन से राज्य में है ये लोकेटेड, ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना दोस्तों। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो गया अपनी प्यारी दिल्ली। तो हाल में ही प्रधानमंत्री जी ने दिल्ली के अंदर जमैका मार्ग का उद्घाटन किया है, तो राइट आंसर सी हो गया। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करने वाले हैं। Where has Bapu Tower been inaugurated recently? हाल ही में कहां पर बापू टावर का लोकार्पण किया गया? तो चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है हिमाचल प्रदेश, बी है हरियाणा और सी है हमारा बिहार और डी है राजस्थान। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो गया दोस्तों, बिहार में हाल में ही बापू टावर का लोकार्पण किया गया। तो ये क्वेश्चन तो बीपीएससी में जरूर बनने की संभावना है क्योंकि अभी हुआ है। तो बापू टावर कहाँ पर हुआ? बिहार में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, recently where will India participate in the Euronaval 2024 defence exhibition? हाल ही में भारत कहाँ यूरोनेवल 2024 रक्षा प्रदर्शनी में भाग ले रहा लेगा या ले रहा है? तो चार ऑप्शन है, कहाँ पर ले रहा है। ऑप्शन ए है पेरू, ऑप्शन बी है पोलैंड, ऑप्शन सी है फ्रांस, ऑप्शन डी है अपना प्यारा सा साउथ अफ्रीका। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो गया। कौन सी आ, कौन सा एग्जीबिशन, डिफेंस एग्जीबिशन है? यूरो नेवल, यूरो नेवल है ना। तो यूरो मतलब यूरोप, नेवल मतलब <clears throat> समुद्री यानी कि नेवी, और कौन ले रहा है? भारत। तो कहाँ पे ले रहा है? फ्रांस के अंदर यूरोप में यूरो नेवल 2024 डिफेंस एग्जीबिशन में भारत ने भाग लिया। कहाँ पर? फ्रांस में। क्लियर? तो सी इसका राइट आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन और आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन होगा। हाल ही में किसने R I N L M R I N L में सी एम डी का अतिरिक्त प्रभार संभाला है? तो who has recently taken additional charge of C M D in R I N L? तो ऑप्शन ए है राजेंद्र यादव, ऑप्शन बी है अमित मिश्रा, ऑप्शन सी है अनुराग कश्यप, ऑप्शन डी है ए के सक्सेना। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर, ए के सक्सेना जी ने हाल में ही आर आई एन एल में सी एम डी का अतिरिक्त प्रभार संभाला है। तो डी इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर पंद्रह और आज का अंतिम क्वेश्चन होगा। हाल ही में भारत ने किस देश से आए थे इस्पात पर एंटी डंपिंग चार्ज शुरू किया है? तो recently India has started anti dumping investigation on steel coming from which country? तो देखिए डंपिंग चार्ज क्या होता है ये आप बताने का प्रयास करिए, नहीं तो नेक्स्ट सेशन में मैं बताने का प्रयास करूंगा आपको। डंपिंग मतलब डंप कर देना।
तो एंटी डंपिंग मतलब कि डंप कर देना, इधर से उठा के उधर डंप लगा देना। तो चाइना क्या है, बड़ा बदतमीज देश है और ये ऐसी गतिविधि करता है, जो भी अपना वेस्ट होता है वो भारत में लाके परचेज सेल करता है, जिस कारण भारत ने क्या किया, अभी स्टील को लेकर चाइना से आ रही स्टील पर, इस्पात पर एंटी डंपिंग चार्ज शुरू की है। तो क्या आंसर हो गया? ऑप्शन ए हो गया USA, option B Russia, option C China, option D England. तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन सी हो गया चाइना। हाल में ही भारत ने चाइना से आए थे इस्पात पर एंटी डंपिंग चार्ज शुरू की है। तो राइट आंसर डी हो गया। आशा करता हूं दोस्तों आपको ये जो टेस्ट है, TEST SERIES चलाई जा रही है, उससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा और काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस भी हैं और हमारी रोज़मर्रा के क्वेश्चंस जो हम यूज करते हैं वो उससे भी संबंधित हैं। और आशा है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, कमेंट के माध्यम से एक प्रतियोगिता करने का प्रयास करेंगे और जो कंपटीशन होता है वो हमारा खुद से होता है। जितना बेटर तरीके से हम रिवीजन करेंगे उतना ही बेटर तरीके से निकल के आएंगे, निखर के आएंगे। तो उम्मीद है मेरे प्यारे दोस्तों आपको पसंद आया होगा। आपको एक छोटा सा कार्य करना है, लाइक्स करना है, कमेंट करना है और अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करना है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में नई उमंग नई जोश के साथ। बने रहिए Shri Educators यूट्यूब चैनल के साथ। आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।